बिसमें लायर रख्मान रहीम एक्स्रीम इंजिरिंग के साथ एक बार फिर आजर है आज जो बिसिकली हमारे टॉपिक है वो है आफ पीक और आउन पीक के अवाले से जो हमें बिल में नजर आ रहा होता है अच्छे ये सिंगल फेस में नहीं होता ये थ्री फेस में होता है थ्री फेस जो कंजियूमर होते हैं बिसिकली उनके उपर ये लागू होता है और इसके जो चार्जेस होते हैं वो भी जादा होते हैं बनेजबा जो नॉर्मल सिंगल फेस मीटर होता है अब होता क्या है ये आफ पीक और आउन पीक इसके उपर हम बात करेंगे आज बिसिकली होता ही है कि साड़े छे से दस बजे तक ये टाइम जो है बिसिकली ओन पीक कहा गिया है जो केलेक्टिक के मतलब उनकी वैबसाइट पर आपको मिल जाएगा ये ओन पीक कहलाता है होता गया इस ओन पीक में ओन पीक साड़े शे से दस बजे बिसिकली उसको कहते ही है कि यहाँ पर इस टाइम डिमांड जो है न बहुत जादा हाई होती है तो क्या होता है उनको जो कुछ ऐसे पावर प्लांट उसको अपरेट करना पड़ता है जो डीजल पर होते हैं जनरेशन का गैप है जनरेशन कम है तो इस वजह से हमें फिर वह पावर प्लांट उनको अपरेट करना पड़ता है जो महेंगे कॉसली होते हैं तो उनकी बेर करने के लिए उन्होंने क्या किया इस टाइम से इस टाइम तक क्योंकि इसमें इंडस्ट्रियल रेजिदेंशल सारा लोड ऑपरेट ओन हो जाता है तो इसके यूनिट जो है वह महेंगे पड़ते हैं तो इस वज़े से उन्होंने क्या किया, यूनिट्स जो है उसको चार्ज कर दिया है, मगर ये एक time period है, उसको उन्होंने define किया है, जिसका नाम दिया है on peak और off peak, off peak वो सारा time है, जो शाड़े 6 से 10 के अलावा है, तो वो off peak आजाएगा, तो उसके यूनिट्स थोड़े से कम है, बनिजबत, आपको इस बिल में भी नदार आ रहा होगा, यह देखें, off peak जो है 24 रुपे, और on peak जो है 30 रुपे, 6 रुपे का तकरीबन फर्ग है, तो यह basically off peak और on peak होता है, वो मीज़े समझ में आपको, thank you.